हेलो गुड आफ्टरनून दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल एग्जाम फोरम पर। और आज हम लोग प्रैक्टिस क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं profit and loss से रिलेटेड। जितने भी क्वेश्चन आज की क्लास में हम लोग डिस्कस करेंगे वो सारे क्वेश्चंस हमारे प्रीवियसली आए हुए क्वेश्चंस हैं एसएससी में। तो जल्दी से आप सभी लोग ज्वाइन हो जाइए, फिर हम लोग आज की क्लास को कंटिन्यू करते हैं। जल्दी से सभी लोग ज्वाइन हो जाइए, जल्दी से सभी लोग ज्वाइन हो जाइए। आपकी स्क्रीन पर पहला क्वेश्चन दिख रहा होगा जो कि हमारा प्रीवियसली सारे क्वेश्चन क्या है SSC CGL टीयर वन में आए हुए क्वेश्चन है, जिनको आज बेसिकली हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है, जल्दी से सभी लोग सॉल्व करिए और क्वेश्चन को ट्राई करने की कोशिश करिए और आंसर कमेंट में बताइए। ठीक है, सभी लोग सॉल्व करिए। लिखा है एन आर्टिकल, ठीक है, लिखा है an article is sold at five percent profit, the ratio of the selling price and the cost price will be. यानी हमें क्या दे रखा है कि कोई भी एक वस्तु है जिसको पांच परसेंट प्रॉफिट पे बेचा गया है, उसका हमें क्या बताना है, रेशियो बताना है किसका, क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य का। ठीक है, तो सभी लोग बताइए क्या होगा इसका आंसर। चलिए, बहुत लोगों का आंसर आ रहा है। ठीक है, चलिए तो डिस्कस करते हैं क्वेश्चन को। हमारे पास बेसिकली क्या दे रखा है कि प्रॉफिट हमें दे रखा है किसी आइटम का कितना, फाइव परसेंट कितना दे रखा है। और कल ही हमने बताया था कि प्रॉफिट अगर परसेंटेज में दे रखा है, क्या जो हमें प्रॉफिट दे रखा है वो कितना दे रखा है आइटम पर, फाइव परसेंट। इसको क्या करना है, फ्रैक्शन वैल्यू में कन्वर्ट करना है। फ्रैक्शन वैल्यू में जब हम कन्वर्ट करेंगे फाइव परसेंट को तो कितना हमारे पास आ जाएगा, तो वन बाई हमारे पास आ जाएगा ट्वेंटी। ठीक है, कितना आ जाएगा फ्रैक्शन वैल्यू, वन बाई ट्वेंटी। अब हमें पता है ये जो ट्वेंटी है ये हमारा क्या है, सीपी है, और ये वन हमारा किसको शो कर रहा है, ये हमारे प्रॉफिट को शो कर रहा है। तो सीपी और एसपी का रेशियो आराम से हम लोग निकाल सकते हैं। तो सीपी और एसपी का रेशियो क्या आ जाएगा, सीपी हमारे पास ट्वेंटी, एक का प्रॉफिट हो रहा है तो एसपी हमारा कितना हो जाएगा, ट्वेंटी वन। यानी करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा, तो बी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। यानी हमारे क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य का अनुपात कितना हो जाएगा, बीस अनुपात इक्कीस हो जाएगा। सभी को समझ आया क्वेश्चन, आसान सा क्वेश्चन था। पहला क्वेश्चन हम लोगों ने एक आसान सा क्वेश्चन शुरू किया है। ठीक है, तो सभी लोग नोट कर लेंगे, सभी को पता चल गया कैसा क्वेश्चन आता है एग्जाम में। अब देखिए सेम पैटर्न पे क्वेश्चन आया है जो हम लोगों ने डिस्कस किया था, आपके एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, कहीं बाहर का क्वेश्चन नहीं है, एग्जाम में ही आया हुआ क्वेश्चन है। ठीक है, तो आप समझ सकते हैं कि लेवल क्या है, थोड़ा आसान क्वेश्चन आएगा, बस क्या होगा थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन होगा, आपको समझना है कि कैसे उसको सॉल्व करना है। ठीक है, चलिए नोट कर लीजिए। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन यानी दूसरे नंबर प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन नंबर टू हमारे पास क्या लिखा है, लिखा है by selling by selling a bicycle for rupees अट्ठाईस सौ पचास यानी ट्वेंटी एट हंड्रेड।
fifty, a shopkeeper gains fourteen percent, ठीक है, if the profit is reduced to eight percent then the selling price will be. अगर हिंदी में बात करें तो हमारे पास लिखा है रुपए 2850 में एक साइकिल बेचकर एक दुकान को 14% का क्या हुआ, लाभ हुआ, ठीक है। यदि लाभ घटाकर 8% कर दिया जाए तो विक्रय मूल्य क्या होगा, यानी सेलिंग प्राइस हमें बताना है। 8% अगर हमें क्या कर दिया जाए, प्रॉफिट कर दिया जाए। तो पहली कंडीशन हमारे पास क्या दे रखी है जिसमें हमें क्या हो रहा है, 14% का प्रॉफिट हो रहा है। क्या हो रहा है, प्रॉफिट कितने का हो रहा है, तो 14% का प्रॉफिट हो रहा है। अब 14% की अगर हम लोग फ्रैक्शन वैल्यू की बात करें तो 14% की फ्रैक्शन वैल्यू क्या हो जाएगी, सात बटे पचास। अब इस कंडीशन में, ये जो पहली कंडीशन है जब हमें 14% का प्रॉफिट हो रहा है, उस केस में हमारा सीपी और एसपी का रेशियो क्या हो जाएगा, तो सीपी और एसपी का जो हमारा अनुपात आएगा वो कितना आएगा, तो सीपी हमारे पास हो गया 50 और प्रॉफिट हो रहा है ना, तो हमारा एसपी कितना हो जाएगा, 57। एसपी कितना हो जाएगा, 57 हो जाएगा। अब हमें देखिए सेलिंग प्राइस दे रखा है क्वेश्चन में, हमें 2850 क्या दे रखा है, 2850 हमें क्या दे रखा है, एसपी दे रखा है। क्या दे रखा है, एसपी यानी सेलिंग प्राइस। हमें क्या दे रखा है, विक्रय मूल्य दे रखा है। और हमें पता है एसपी बराबर हमारा रेशियो कितना आया, 57 का, तो 57 को हम लोग लिख देंगे 2850 के इक्वल, 2850 के इक्वल, तो हमारा एक यूनिट का रेशियो निकल आएगा। एक यूनिट का कितना रेशियो आ जाएगा, तो सत्तावन पचे हमारा दो सौ पचासी, यानी एक यूनिट का रेशियो कितना आ गया, 50 आ गया। कितना आ गया, 50। तो हमारे पास सीपी हमें पता चल जाएगा, हमारा सीपी कितना आ जाएगा, 50 को जब आप 50 से मल्टीप्लाई करेंगे तो सीपी हमारे पास आ गया 2500, सीपी आ गया 2500। अब क्वेश्चन का कहने का मतलब है कि जब 2500 का सामान था, सीपी जिसका 2500 था उसको जब 2850 पे बेचा गया तब उस दुकानदार को कितना प्रॉफिट हुआ, 14% का प्रॉफिट हुआ। तो अब इसी 2500 को वो कितने रुपए पे बेचे, यानी सेलिंग प्राइस कितना करें कि प्रॉफिट कितना का हो जाए, 8% का हो जाए। कितना हो जाए, 8% का हो जाए। तो अगर हम लोग बात करें 8% के फ्रैक्शन वैल्यू की, 8% के फ्रैक्शन वैल्यू की बात करें तो 8% का फ्रैक्शन वैल्यू हमारे पास कितना आ जाएगा, तो 2/25 आ जाएगा। कितना आ जाएगा, 2/25 आ जाएगा। इस कंडीशन में हमारे सीपी और एसपी का रेशियो क्या आ गया, अगर सीपी और एसपी के न्यू रेशियो की बात करें तो सीपी हमारे पास आ गया 25, ठीक है, और एसपी हमारे पास कितना आ गया, 27। एसपी हमारे पास कितना आ गया, 27। अब देखो सीपी की वैल्यू में गिवन है क्वेश्चन में, सीपी की वैल्यू में कितनी गिवन है, 2500 गिवन है, यानी इस 25 की वैल्यू किसके इक्वल है, 2500 के इक्वल है। तो एक यूनिट की वैल्यू हमारे पास कितनी आ जाएगी, तो एक यूनिट की वैल्यू आ जाएगी 100। हमसे क्या पूछा गया है, 8% पे क्या पूछा गया, जब प्रॉफिट हो तो उस कंडीशन में क्या एसपी कितना होगा, तो एसपी का रेशियो में दे रखा है 27, इस 27 को बस 100 से कर देना है मल्टीप्लाई। तो अब वो अगर 2700 रुपए पे किसी वस्तु को बेचेगा जिसका क्या क्रय मूल्य, जिसका क्रय मूल्य कितना है, 2500 रुपए है, और उसका विक्रय मूल्य अगर 2700 हो जाएगा तो उसे कितने प्रतिशत का लाभ होगा, तो 8% का लाभ होगा, यानी बी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। कितने पे बेचना होगा उसे, 2700 रुपए पे बेचना होगा। ठीक है, सभी को बात समझ आई।
अच्छा क्वेश्चन था, एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, बढ़िया। देखिए कभी-कभी आपको क्वेश्चन थोड़ा सा आसान भी मिलेगा, लेकिन कभी-कभी थोड़ा सा देखिए क्वेश्चन छोटा सा था लेकिन क्वेश्चन में कॉन्सेप्ट अगर आपको क्लियर नहीं होगा तो क्वेश्चन आपसे सॉल्व नहीं होगा। तो जितनी ज्यादा आप लोग क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे उतना ज्यादा आपके लिए अच्छा रहेगा, ठीक है। तो चलिए इसी के साथ हम लोग थर्ड क्वेश्चन की बात करें तो थर्ड क्वेश्चन हमारे पास क्या दे रखा है, क्वेश्चन नंबर थर्ड। एक बार सभी लोग ट्राई करने की कोशिश करिए, दस सेकंड का टाइम है आपके पास, सभी लोग ट्राई करने की कोशिश करिए, सभी लोग ट्राई करने की कोशिश करिए। देखिए हमारे पास क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या लिखा है, चलिए समझते हैं। लिखा है एक कपड़ा व्यापारी ने अपना आधा कपड़ा बीस प्रतिशत लाभ पर बेचा, शेष कपड़ा आधा हिस्सा बीस परसेंट हानि पर बेचा और शेष कपड़ा लागत मूल्य पर बेचा। कुल लेन देन में उसका लाभ या हानि होगी। ठीक है, हमसे क्या पूछा गया है, ओवरऑल लॉस या प्रॉफिट या गेन हमसे पूछा गया है। ठीक है, अगर English में बात करें लिखा है a merchant sold half of his cloth at twenty percent profit. ठीक है, तो अगर हम लोग मान लें कि टोटल जो मतलब क्लॉथ था, टोटल क्लॉथ जो था वो कितना था, हंड्रेड यूनिट्स था। अगर हम लोग मान लें टोटल क्लॉथ हमारे पास कितना था, हंड्रेड यूनिट्स था। कितना था, हंड्रेड यूनिट टोटल क्लॉथ मान लिया हमने, कितना मान लिया, हंड्रेड यूनिट। ठीक है, और सीपी हम लोग क्या मान ले, सीपी ऑलवेज हम लोग क्या हंड्रेड एज्यूम करते हैं, हमने बोला था कि अगर हमें सीपी नहीं पता है तो कितना एज्यूम करेंगे, सौ हम लोग क्या करेंगे, सीपी को एज्यूम करेंगे। अब हमसे कहा गया है merchant sold half of his cloth at twenty percent, उसने क्या करा, हाफ ऑफ क्लॉथ को कितने परसेंट पे बेचा, ट्वेंटी परसेंट पे बेचा, यानी इसका आधा, हंड्रेड यूनिट्स का आधा, हंड्रेड यूनिट क्लॉथ था, इसने फिफ्टी यूनिट्स कितने पे बेचा, ट्वेंटी परसेंट के प्रॉफिट पे बेचा। किस पे बेचा, ट्वेंटी परसेंट के प्रॉफिट पे बेचा। फिर देखिए लिखा है half of the remaining cloth है ट्वेंटी परसेंट लॉस। अब आपको पता ही जो रिमेनिंग वर्ड होता है, ये जो वर्ड हमारा रिमेनिंग होता है, जब आप परसेंटेज कर रहे थे तो हमने कहा था रिमेनिंग मतलब बचे हुए में से का हाफ, जो बचा हुआ है उसका आधा हम लोग निकालेंगे ना, तो बचा हुआ कितना है फिफ्टी यूनिट। अब फिफ्टी यूनिट का ही हम लोग हाफ करेंगे, यानी कितना बचेगा ट्वेंटी फाइव यूनिट। कितना आ जाएगा ट्वेंटी फाइव यूनिट को उसने कितना किया, ट्वेंटी परसेंट लॉस पे बेचा। कितने पे बेचा, ट्वेंटी परसेंट के लॉस पे बेचा। And the rest was sold at the cost price. और रेस्ट को किसने क्या किया, कॉस्ट प्राइस पे ही सोल्ड कर दिया, यानी पच्चीस रुपए पे ही सोल्ड कर दिया। ठीक है, तो सबकी यूनिट हमें पता चल गई। ठीक है, सभी को क्लियर हो गया। ये देखिए टोटल क्लॉथ हमारे पास कितना था, सौ यूनिट था। अब हमसे कहा गया कि twenty percent half of the cloth को उसने क्या करा, ट्वेंटी परसेंट प्रॉफिट पे बेचा। रिमेनिंग ऑफ the half, यानी रिमेनिंग हाफ का रिमेनिंग कितना हुआ, हाफ पच्चीस हुआ, पचास हमारे पास रिमेनिंग था और रिमेनिंग का हाफ करना था, उसको बीस परसेंट लॉस पे बेचा, यानी पच्चीस यूनिट को उसने क्या किया, बीस परसेंट लॉस पे बेचा और एट लास्ट जितना बचा था उसको क्या किया, कॉस्ट प्राइस पे सेल कर दिया। अब हमसे कहा गया है इन द टोटल ट्रांजेक्शन, His loss and gain was. तो अगर हम लोग बात करें इनके टोटल ट्रांजैक्शन में अगर 50 यूनिट थी, इसका 20% प्रॉफिट निकालें तो 50 का 20% प्रॉफिट कितना आ जाएगा, तो हमारे पास आ जाएगा 60, ठीक है। और 25 का 20% लॉस कितना हो जाएगा, यानी हमारे पास आ जाएगा 20, ठीक है। और प्लस का हमारे पास कितना हो गया, 25 हो गया। तो टोटल और ओवरऑल कितना आ रहा है, 60 20 हो गया 80, ठीक है, 80 20 हो गया हमारा 100, और कितना हो गया 150, ठीक है। कितना आ रहा है, 150 आ रहा है। अब कोई वस्तु हमारी 100 रुपए की थी, कितने की थी, 100 रुपए की थी इनिशियली। इनिशियली यहाँ पे अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे हमारा कितना बन रहा था, 100 रुपए बन रहा था, और एट लास्ट हो कितना गया, 5% ज्यादा हो गया, कितना हो गया, 5%। तो हमें क्या हुआ, 5% का प्रॉफिट हुआ, ठीक है। 100 रुपए था और हमारे पास बना कितना, 105, यानी 5% का क्या हुआ, गेन हुआ। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए ऑप्शन। ए ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, यानी 5% का क्या हुआ, प्रॉफिट हुआ, ठीक है। सभी को समझ आ गया कैसे सॉल्व किया जाएगा क्वेश्चन। चलिए सभी लोग नोट कर लीजिए, बढ़िया क्वेश्चन था। इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 4 को आप सभी लोग ट्राई करिए। क्वेश्चन नंबर 4 लिखा है, by selling an article a man makes profit of 25% of its selling price, his profit percentage is. बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, ठीक है। लिखा है एक वस्तु को बेचकर एक व्यक्ति उसके विक्रय मूल्य का 25% लाभ कमाता है, उसका लाभ प्रतिशत बताइए, ठीक है। तो बेसिकली हमसे क्या कह रहा है कि जो एसपी है, a man makes 25% of its selling price, यानी सेलिंग प्राइस का क्या, 25%, ठीक है। तो किसका लिखा है बेसिकली 25% ऑफ एसपी लिखा है, सेलिंग प्राइस। तो 25% ऑफ एसपी मतलब क्या हो गया, 25% की वैल्यू हो गई 1/4। तो सीपी और एसपी का रेशियो हमारे पास क्या आ जाएगा, अगर सीपी और एसपी के हम लोग रेशियो की बात करें तो देखिए हमें क्या दे रखा है, सेलिंग प्राइस का 1/4 हिस्सा प्रॉफिट दे रखा है, यानी हमारे पास एसपी हो जाएगा यहाँ कंडीशन में 4 और सीपी कितना हो जाएगा 3, ठीक है। ये रेशियो बेसिकली हमारा किसका दे रखा है, 25% ऑफ एसपी दे रखा है ना। तो 25% ऑफ एसपी कितना हुआ, 1/4, जहां पे 4 हमारा अगर एसपी है और इस पे 1 का प्रॉफिट हो रहा है तो सीपी हमारा कितना हो जाएगा, 3 हो जाएगा, ठीक है। अब हमसे पूछा गया है हिज प्रॉफिट परसेंटेज, तो प्रॉफिट परसेंटेज कितना है, 3 से 4 का हो रहा है, यानी सीपी 3 था और एसपी कितना है 4 का, यानी प्रॉफिट कितने का रहा, 1, सीपी कितना था 3, 100 से कर देंगे मल्टीप्लाई तो हमारे पास क्या आ जाएगा 100/3, और 100/3 का मतलब 33.33% आंसर हो जाएगा, यानी 33.33% क्या हो जाएगा, प्रॉफिट हो जाएगा, ठीक है। अगर इसको आप फ्रैक्शन मिक्स्ड फ्रैक्शन में करेंगे तो 33 कंप्लीट 1/3% is the right answer, यानी डी ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा आपका, डी ऑप्शन इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नोट कर लेंगे सभी लोग, आसान सा क्वेश्चन था। अब देखिए कभी कभी आपको ऐसा सा थोड़ा आसान क्वेश्चन भी देखने को मिलेगा, कभी थोड़ा सा टिपिकल क्वेश्चन भी देखने को मिलेगा, लेकिन ये क्वेश्चंस आप तभी लगा पाएंगे जब आप ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे साथियों, वरना आपसे क्वेश्चन नहीं लगेगा। जितनी ज्यादा आप कॉन्सेप्ट की प्रैक्टिस करेंगे, देखिए कॉन्सेप्ट मत पढ़िए, कॉन्सेप्ट सीखने के लिए पढ़िए, लेकिन उसके बाद क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करिए, क्योंकि जितना ज्यादा आप क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे उससे ही आपका कॉन्सेप्ट क्या हो जाएगा, बहुत ही अच्छे से क्लियर हो जाएगा। ठीक है, चलिए नोट कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन नंबर फाइव हमारे पास दे रखा है, लिखा है a man bought twenty dozen eggs for rupees सात सौ बीस। क्या खरीदे उसने? बीस दर्जन अंडे खरीदे, कितने रुपए में? सात सौ बीस रुपए में। What should be the selling price of each egg is he wants to make a profit of twenty percent. बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, शानदार क्वेश्चन है, सभी लोग सॉल्व करने की कोशिश करिए। लिखा है एक आदमी ने सात सौ बीस रुपए बीस दर्जन अंडे खरीदे, ठीक है, यदि वह बीस परसेंट का लाभ कमाना चाहता है तो प्रत्येक अंडे का विक्रय मूल्य क्या होना चाहिए। ठीक है, what should be the selling price. ठीक है, तो सभी लोग बताइए कि सेलिंग प्राइस बेसिकली क्या होना चाहिए। अगर बात करें, अगर हमसे सीपी दे रखा है ना, सीपी ऑफ हमसे क्या दे रखा है, ट्वेंटी डजन एग्स दे रखा है, तो ट्वेंटी डजन एग्स उसने कितने में खरीदे, तो सात सौ बीस रुपए में खरीदे। कितने में खरीदे? सात सौ बीस रुपए में खरीदे। ठीक है, अगर हम लोग एक एग की कीमत देखें, अगर हम लोग क्या देखें, एक एग की कीमत देखें, और हमसे प्रॉफिट कितना मांग रहा है, बीस परसेंट का प्रॉफिट मांग रहा है। प्रॉफिट परसेंटेज कितना दे रखा है, बीस परसेंट, यानी फ्रैक्शन वैल्यू कितनी हो गई, एक बटे पांच। ठीक है, फ्रैक्शन वैल्यू हमारे पास कितनी हो गई, एक बटे पांच हो गई। तो हमारे सीपी और एसपी का रेशियो क्या आ गया, तो सीपी और एसपी का रेशियो हमारे पास क्या आ गया, सीपी आ गया पांच, एक प्रॉफिट यानी छह। ठीक है, रेशियो हमारे पास कितना आ गया, फाइव रेशियो सिक्स आ गया। अब देखो इस सीपी की ही वैल्यू तो हमें सात सौ बीस दे रखी है, ये जो कॉस्ट प्राइस है यही तो हमें दे रखा है बीस डजन एक्स का, तो सात सौ बीस हमारी किसकी यूनिट हो गई, वैल्यू हो गई पांच। ठीक है, यानी फाइव इक्वल्स टू में दे रखा है सेवन ट्वेंटी, तो एक यूनिट की वैल्यू हमारे पास कितनी आ जाएगी, तो पांच एकम पांच हो जाएगा और पांच दूनी हो जाएगा। ठीक है, पांच एकम पांच, पांच एक को बीस हो गया। ठीक है, ठीक है, और हमारे पास पांच चौके बीस, यानी एक यूनिट की वैल्यू हमारे पास कितनी आ गई, वन फोर्टी फोर आ गया। एक यूनिट की वैल्यू हमारे पास कितनी आ जाएगी, वन फोर्टी फोर आ जाएगा। तो सेलिंग प्राइस हम लोग निकाल सकते हैं बीस डजन एक्स का, तो बीस डजन एक्स का सेलिंग प्राइस कितना हो जाएगा, एक सौ चौवालीस को क्या कर देंगे, छह से मल्टीप्लाई कर देंगे, यानी एक सौ बीस जो सात बीस डजन हमारे पास एग्स हैं उनका सेलिंग प्राइस कितना आ जाएगा, तो जब आप इसे मल्टीप्लाई करेंगे तब आपके पास आंसर कितना आ जाएगा, आठ सौ चौसठ रुपए। यानी जिन ट्वेंटी डजन एग्स को उसने कितने में खरीदा था, सात सौ बीस रुपए में खरीदा था, अगर उस पे वो बीस परसेंट का प्रॉफिट चाहता है हर एक अंडे पे, तो उसको कितने बीस डजन एग्स कितने में बेचने पड़ेंगे, आठ सौ चौसठ रुपए में बेचने पड़ेंगे। ठीक है, अब हमसे पूछा गया है एक डजन, एक एग पे, ईच एग पे कितना पूछा जाएगा, तो हमने ये बीस डजन पे निकाला। ठीक है, बीस डजन पे निकाला, तो बीस डजन की बात करें तो बीस में एक डजन में कितने होते हैं, बारह अंडे होते हैं। तो सॉल्व कर ले, आंसर कितना आ जाएगा, बारह दूनी हमारे पास कितना हो जाएगा, चौबीस, यानी टोटल कितने हो गए, दो सौ चालीस अंडे। तो दो सौ चालीस अंडे की कीमत हमें दे रखी है आठ सौ चौसठ, दो सौ चालीस अंडे की हमें कीमत दे रखी है आठ सौ चौसठ। तो अगर हमें एक अंडे की बात करें, दो सौ चालीस एक्स की हमें कीमत कितनी दे रखी है, आठ सौ चौसठ दे रखी है। ठीक है, आठ सौ चौसठ। अगर एक एग की बात करें, हमसे सिंगल एग का पूछा गया ना, ईच एग, तो आठ सौ चौसठ को आपको क्या करना है, दो सौ चालीस से कर देंगे डिवाइड, और ये कितने टाइम में चला जाएगा, थ्री टाइम्स थ्री पॉइंट सिक्स आपका क्या हो जाएगा आंसर, अप्रोक्स थ्री पॉइंट छह रुपए में क्या जाएगा, ईच एग जाएगा। अगर आपको क्या चाहिए, बीस प्रतिशत का प्रॉफिट चाहिए। नोट कर लेंगे, आसान सा क्वेश्चन था, नोट कर लेंगे सभी लोग। फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नोट कर लीजिए सभी लोग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन नंबर सिक्स हमारे पास क्या दे रखा है, क्वेश्चन नंबर सिक्स लिखा है amount invested in a business by P Q and R, यानी पी क्यू एंड आर ने क्या किया, अमाउंट को इन्वेस्ट किया बिजनेस में, पी क्यू एंड आर, ठीक है, अमाउंट को इन्वेस्ट किया, कितने रेशियो में किया है, तो बीस अनुपात तीस अनुपात पच्चीस, ठीक है, बीस अनुपात तीस अनुपात पच्चीस। What is the profit will go to Q, यानी हमसे पूछा गया है क्यू का कितना प्रतिशत लाभ होगा, क्यू का प्रॉफिट परसेंटेज क्या होगा। तो अगर हम लोग बात करें क्यू, जितना उसने क्या किया इन्वेस्ट किया है उतना ही परसेंट उसका प्रॉफिट होगा, यानी तीस परसेंट उसने तीस के रेशियो इन्वेस्ट किया और टोटल इन्वेस्टमेंट है कितना, तो टोटल इन्वेस्ट बीस हजार पचास पचहत्तर है, टोटल इन्वेस्टमेंट पचहत्तर है, इसमें से क्यू का रेशियो कितना है, तो क्यू का प्रॉफिट परसेंटेज कितना आ जाएगा, क्यू की हिस्सेदारी कितनी है तीस, टोटल हिस्सेदारी कितनी है सबकी पचहत्तर है, और हंड्रेड से कर देंगे मल्टीप्लाई, ठीक है, सॉल्व कर लेंगे, पच्चीस चौके सौ और पच्चीस तिहाई कितना हो जाएगा पचहत्तर, तीन दाम तीस हो जाएगा, यानी चालीस परसेंट का क्या होगा प्रॉफिट होगा किसको, क्यू को, फोर्टी परसेंट का प्रॉफिट होगा, यानी सी ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नोट कर लेंगे सभी लोग, फोर्टी परसेंट का प्रॉफिट होगा हमारे क्यू को, ठीक है, नोट कर लीजिए सभी लोग। चलिए आसान सा क्वेश्चन था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर सेवन। तो क्वेश्चन नंबर सेवन हमारे पास दे रखा है, Richa purchased an article for at four by five of its list price and sold it for twenty percent more than the list price, Richa profit percent was. ठीक है, बताइए सभी लोग आंसर करिए इस क्वेश्चन का, आसान सा क्वेश्चन है, सभी लोग आंसर करेंगे।
हमसे पूछा गया है Richa purchased an article four by five of its list price, यानी हमें क्या दे रखा है, सीपी कितना है इसका, कितने कॉस्ट प्राइस पे खरीदा है, four by five of its list price, यानी सीपी और लिस्ट प्राइस का रेशियो में कितना पता चल गया, फोर बाई फाइव, ठीक है। सीपी और लिस्ट प्राइस का रेशियो में कितना पता चल गया, four by five, and sold it at twenty percent more than the list price, और उसने बेचा कितने पे, twenty percent more than the list price. तो अगर हम लोग बात करें इसका रेशियो हम लोग लिख सकते हैं चालीस रेशियो पचास, ठीक है। और उसने क्या किया, लिस्ट प्राइस से बीस परसेंट ज्यादा पे सेल किया, लिस्ट प्राइस से क्या किया, बीस परसेंट ज्यादा पे सेल किया। अगर हम लोग लिस्ट प्राइस का बीस परसेंट ज्यादा निकालें तो कितना आ जाएगा, पांच दूनी हो जाएगा हमारे पास दस, ठीक है, यानी बीस परसेंट ज्यादा कितना आ गया, साठ परसेंट। तो अब हमारे पास सीपी है चालीस और सेलिंग प्राइस कितना है साठ। हमसे पूछा गया है रिचार्ज प्रॉफिट परसेंट, तो कितने का प्रॉफिट हुआ, बीस का प्रॉफिट हुआ, कितने पे, चालीस पे, ठीक है। हंड्रेड से कर देंगे मल्टीप्लाई तो हमारे पास आंसर आ जाएगा बीस, बीस दूना हो जाएगा चालीस और कितना आ जाएगा पचास परसेंट हमारा राइट आंसर हो जाएगा, यानी सी ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नोट कर लेंगे सभी लोग, नोट कर लेंगे। अब देखिए ये आसान से क्वेश्चन का ज्यादा एक्सप्लेनेशन नहीं है, इतने क्वेश्चन हम लोग प्रैक्टिस कर चुके हैं कि इन क्वेश्चंस को एक्सप्लेन करने की भी जरूरत नहीं है। नॉर्मल आप क्या करेंगे, रेशियो में कंपेयर करके और आंसर निकाल लेंगे। नोट कर लीजिए सभी लोग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास क्या दे रखा है, क्वेश्चन नंबर एट लिखा है the difference between the selling price of an article at profit of fifteen percent and at profit of ten percent is rupees ten, the cost price of the article is. बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, सेम क्वेश्चन हम लोगों ने लास्ट क्लास में लगाया था, ठीक है, सभी लोग सॉल्व करेंगे। हमसे कहा गया है पंद्रह प्रतिशत के लाभ पर और दस प्रतिशत के लाभ पर एक वस्तु की बिक्री कीमत के बीच का अंतर कितना है, दस रुपए हमें दे रखा है वस्तु का लागत मूल्य, यानी हमसे क्या पूछा गया है, क्रय मूल्य पूछा गया है। तो अगर हम लोग मान लें कि सीपी बेसिकली कितना है, हंड्रेड है, ठीक है, हंड्रेड है, डिफरेंसेस कितना का है, पंद्रह परसेंट किस पे, पंद्रह परसेंट प्रॉफिट पे, पंद्रह परसेंट किस पे दे रखा है, पंद्रह परसेंट प्रॉफिट, ठीक है, पंद्रह परसेंट प्रॉफिट तो कितना हो जाएगा, एक सौ पंद्रह हो जाएगा, ठीक है। और दूसरा हमसे क्या दे रखा है, दस परसेंट के प्रॉफिट पे, यानी टेन परसेंट का प्रॉफिट तो कितना हो गया, एक सौ दस, ठीक है। अब हमसे दोनों के डिफरेंस, यानी दोनों का डिफरेंस कितना हो गया, पांच, और इसकी यूनिट हमें कितनी दे रखी है, दस रुपए, कितना दे रखा है, दस रुपए। तो एक यूनिट का रेशियो कितना आ जाएगा, एक यूनिट का रेशियो आ जाएगा दो रुपए, कितना आ जाएगा, एक यूनिट का रेशियो दो रुपए आ जाएगा। हमसे पूछा गया है the cost price of the article, हमसे क्या पूछा गया है, आर्टिकल की कॉस्ट प्राइस, तो आर्टिकल की कॉस्ट प्राइस कितनी मानी थी, हंड्रेड, हंड्रेड को कर देंगे दो सौ मल्टीप्लाई, तो कॉस्ट प्राइस कितना आ जाएगा, दो सौ रुपए, कितना आ जाएगा, दो सौ रुपए, यानी two hundred. D option is the बिल्कुल करेक्ट, ठीक है।
इस द बिल्कुल करेक्ट पे मत जाइएगा, हिंदी English कंबाइन हो जाता है हमारा जब हिंदी English में पढ़ाते हैं, ठीक है। तो 200 क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। नोट कर लेंगे सभी लोग, नोट कर लीजिए सभी लोग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर 9। तो क्वेश्चन नंबर 9 हमारे पास क्या दे रखा है, क्वेश्चन नंबर 9 लिखा है the difference between the selling price and the cost price of the article is 210 यानी 210 rupees. If the profit percent is 25% then the selling price of the article is. बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, इससे एक आसान क्वेश्चन आपको एग्जाम में नहीं देखने को मिलेगा। तो जल्दी से सभी लोग इसको सॉल्व करेंगे और आंसर बताएंगे इसका क्या होगा। देखिए बहुत ही सरल क्वेश्चन है, आसान सा क्वेश्चन है, तो सभी लोग सॉल्व करिए और इसका आंसर बताइए क्या होगा। सभी लोग नोट कर लीजिए क्या होगा इसका आंसर। तो लिखा है the difference between the selling price and the cost price of an article is rupees 210। If the profit percent is 25 then the selling price of the article is. Article का हमें क्या बताना है, सेलिंग प्राइस बताना है। तो सभी लोग जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या होगा। तो देखिए हमें क्या दे रखा है, सेलिंग प्राइस और कॉस्ट प्राइस के रेशियो का डिफरेंस हमें कितना दे रखा है 210, और प्रॉफिट परसेंटेज कितना दे रखा है 25%, यानी कितनी वैल्यू हो गई 1/4, यानी सीपी और एसपी का रेशियो हमारे पास कितना आ गया, तो सीपी हो गया 4, तो एसपी हमारा कितना हो गया 5, ठीक है, सीपी हमारा हो गया 4, एसपी कितना हो गया 5। अब हमसे कहा गया इनके बीच का डिफरेंस कितना है, तो एक का डिफरेंस है, इसकी वैल्यू में कितनी दे रखी है 210। हमसे पूछा गया है सेलिंग प्राइस, तो सेलिंग प्राइस हमारे पास कितना है 5, इसको कर देंगे 210 से मल्टीप्लाई तो कितना आ जाएगा 0, 5 और 5 दूनी हो जाएगा 10, यानी 1050 रुपए हमारा क्या हो जाएगा सेलिंग प्राइस हो जाएगा, और बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नोट कर लेंगे सभी लोग, नोट कर लीजिए सभी लोग, ठीक है। 1050 हमारा क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का, ठीक है। नोट कर लीजिएगा सभी लोग।
माफी चाहता हूं दोस्तों, थोड़ा सा नेटवर्क की वजह से थोड़ा सा प्रॉब्लम हुई, ठीक है। तो चलिए नौ क्वेश्चन हम लोगों ने डिस्कस कर लिए थे। टेंथ क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन नंबर दस हमें क्या दे रखा है, अगर टेंथ क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन नंबर टेन हमें दे रखा है, if the selling price of article is reduced by sixty percent then there is a loss of ten percent on the cost price, the initial profit percent is. The initial profit percent हमसे क्या पूछा गया, इनिशियल प्रॉफिट परसेंट हमसे पूछा गया है इस क्वेश्चन का। अगर हमसे कहा जाए यदि किसी वस्तु का विक्रय मूल्य हमसे कितना दे रखा है तो साठ प्रतिशत दे रखा है, हमें विक्रय मूल्य कम हो जाता है तो लागत मूल्य पर दस प्रतिशत की क्या होती है, हानि होती है। प्रारंभिक लाभ प्रतिशत क्या था, ठीक है। तो सभी लोग क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। हमें बेसिकली अगर मानना है कि एसपी हम लोग मान लें क्या होगा हंड्रेड परसेंट, एसपी को हम लोग क्या मान लें, कंप्लीट हंड्रेड परसेंट मान लें। अब हमसे कहा गया है if the selling price and of article is reduced by sixty percent, यानी रिड्यूस्ड एसपी हमारे पास कितना आया, जो रिड्यूस्ड एसपी हुआ अगर हंड्रेड परसेंट था टोटल इनिशियल था तो रिड्यूस्ड एसपी कितना हो जाएगा, चालीस परसेंट हो जाएगा। और हमसे लिखा है then there is a loss of ten percent on the cost price. अगर हम लोग क्या कर रहे हैं, एसपी को साठ परसेंट रिड्यूस कर रहे हैं तो वहां पे क्या हो रहा है, कॉस्ट प्राइस पे लॉस हो रहा है कितने प्रतिशत का, तो दस प्रतिशत का लॉस हो रहा है। यानी लॉस कितना हो रहा है कॉस्ट प्राइस पे, सीपी अगर हम लोग माने हंड्रेड है कंप्लीट तो इस पे क्या हो रहा है टेन परसेंट का लॉस हो रहा है, यानी लॉस होके सीपी हमारा कितना हो रहा है, तो सीपी हमारा हो रहा है नब्बे, सीपी हमारा कितना हो रहा है नाइनटी हो रहा है। और इसी नाइनटी यूनिट की वैल्यू हमें कितनी दे रखी है फोर्टी परसेंट, इसी नाइनटी यूनिट की वैल्यू हमें कितनी दे रखी है फोर्टी के इक्वल दे रखी है। तो एक यूनिट की वैल्यू यहां से कितनी आ जाएगी, तो एक यूनिट की वैल्यू हमारे पास आ जाएगी फोर बाई नाइन, एक यूनिट की वैल्यू हमारे पास आ जाएगी फोर बाई नाइन। तो हमसे पूछा गया था इनिशियल प्रॉफिट परसेंट वाज, तो हमसे क्या पूछा गया, इनिशियली प्रॉफिट परसेंट पूछा गया। तो पहले इस केस में हम लोग प्रॉफिट निकाल ले तो हंड्रेड यूनिट की वैल्यू हो जाएगी चार बटे नौ इंटू सौ हो जाएगा, ठीक है, चार बटे नौ इंटू सौ हो जाएगा। तो सौ में से सौ चार बटे नौ हमको माइनस करेंगे तो कितनी वैल्यू आ जाएगी, तो सीपी इस कंडीशन में हमारा क्या आ रहा है, तो सीपी आ रहा है चार सौ बटे नौ, ठीक है, सीपी हमारा आ रहा है चार सौ बटे नौ। इस कंडीशन में जब क्या हो रहा है, वहां पे रिड्यूस्ड हुआ है हमारा क्या, एसपी कितना साठ परसेंट से। जब हमारा एसपी साठ परसेंट से रिड्यूस हुआ है उस कंडीशन में सीपी हमारा कितना आ रहा है चार सौ बटे नौ। ठीक है, अब हमसे पूछा गया प्रॉफिट परसेंटेज। ठीक है, तो जब हमारा एसपी कितना था, एसपी हमने कितना माना था, हंड्रेड माना था। ठीक है, एसपी हम लोगों ने कितना माना था, हंड्रेड माना था। ठीक है, तो हमारे पास प्रॉफिट परसेंटेज क्या आ जाएगा, तो पांच सौ बटे नौ आ जाएगा। ठीक है, प्रॉफिट परसेंटेज कितना आ जाएगा, प्रॉफिट परसेंट आ जाएगा पांच सौ बटे नौ। ठीक है, प्रॉफिट परसेंट कितना आ जाएगा, तो पांच सौ बटे नौ अपॉन कितना हो जाएगा, चार सौ बटे नौ हो जाएगा। इंटू कर देंगे हंड्रेड, हमारे पास आंसर कितना आ जाएगा। ठीक है, नौ से नौ कैंसिल आउट हो गया, चार हो गया। ठीक है, और इससे कैंसिल आउट हो जाएगा तो कितना आएगा, पांच सौ बटे हमारे पास आ गया चार, पांच सौ बटे कितना आ गया, चार आ गया। अब कैंसिल आउट कर दीजिए, चार एकम चार। ठीक है, और हमारे पास कितना आएगा, चार दूनी आठ हो जाएगा और चार पचे कितना हो जाएगा, बीस हो जाएगा। यानी वन ट्वेंटी फाइव परसेंट का क्या हो रहा था, इनिशियल प्रॉफिट हो रहा था। क्या हो रहा था, इनिशियल प्रॉफिट हो रहा था। ठीक है, नोट कर लेंगे सभी लोग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, नोट कर लीजिए सभी लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास क्या दे रखा है, क्वेश्चन नंबर इलेवन। तो लिखा है the ratio of cost price and selling price of an article is twenty ratio twenty one. ठीक है, what is the gain percent. हमसे क्या पूछा गया है, गेन परसेंटेज की वैल्यू पूछी गई है हमसे। सीपी और एसपी का रेशियो क्या दे रखा है, सीपी और एसपी के रेशियो की बात करें तो हमको सीपी और एसपी का रेशियो कितना दे रखा है, तो बीस रेशियो इक्कीस दे रखा है। कितना दे रखा है, बीस अनुपात इक्कीस दे रखा है। What is the gain percent, हमसे क्या पूछा गया है, गेन परसेंट पूछा गया है, यानी प्रॉफिट परसेंटेज। तो इससे आसान क्वेश्चन नहीं मिलेगा। कोई भी चीज जिसका सीपी कितना था, बीस था और एसपी का रेशियो कितना है, इक्कीस है, तो गेन परसेंट कितना है, एक का है, सीपी कितना है, बीस है, और हंड्रेड से कर देंगे मल्टीप्लाई, यानी आपके पास वैल्यू कितनी आ जाएगी, पांच परसेंट आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। A option is the correct answer. ठीक है, नोट कर लेंगे सभी लोग, आसान सा क्वेश्चन था। ठीक है, इजी क्वेश्चन था, आसान सा क्वेश्चन था, नोट कर लेंगे सभी लोग, नोट कर लेंगे सभी लोग क्वेश्चन नंबर इलेवन। चलिए तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की बात करें तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व हमें क्या दे रखा है, लिखा है if the cost price of article is eighty percent of its selling price. Article का कॉस्ट प्राइस जो है वो क्या है, एट्टी परसेंट है सेलिंग प्राइस के। जो कॉस्ट प्राइस है आर्टिकल का वो क्या है, eighty percent of the selling price है। ठीक है, हमसे प्रॉफिट परसेंट पूछा गया है। इससे ज्यादा आसान क्वेश्चन आपको एग्जाम में क्या देखने को मिलेगा, यहां से कि आप सीपी और एसपी का रेशियो नहीं निकाल पाएंगे तो कितना आएगा, सीपी बाई एसपी हमारे पास आ जाएगा एट्टी बाई हंड्रेड, ठीक है, यानी रेशियो कितना आ रहा है, रेशियो हमारे पास आ रहा है, ठीक है, तो रेशियो हमारे पास कितना आ जाएगा, चार बटे हमारे पास कितना हो जाएगा, पांच। रेशियो कितना आ जाएगा, चार बाई फोर बाई फाइव आ जाएगा, यानी सीपी और एसपी का रेशियो हमारे पास कितना आ गया, तो फोर अनुपात कितना आ गया, फोर रेशियो फाइव आ गया। हमसे पूछा गया प्रॉफिट परसेंट, तो प्रॉफिट परसेंट कितना हो रहा है, एक का किस पे, चार पे, और हंड्रेड से कर देंगे मल्टीप्लाई, यानी आंसर कितना आ जाएगा, twenty five percent is the right answer. Twenty five percent क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, यानी डी ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नोट कर लेंगे सभी लोग, ठीक है, नोट कर लीजिए सभी लोग, सभी लोग नोट कर लेंगे, सभी लोग नोट कर लीजिए। तो 25% क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा हमारा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो लिखा है a clock was sold for rupees 144 if the profit, if the percentage of profit was numerically equal to the cost price. Same question है प्रीवियस के जैसा, तो इस क्वेश्चन का आंसर आप सभी लोग कमेंट में बताएंगे। इस क्वेश्चन का आंसर सभी लोग क्या बताएंगे, कमेंट करेंगे आंसर, ठीक है, सभी लोग इसका आंसर कमेंट करेंगे, ठीक है, और जिसका राइट आंसर होगा, ठीक है, बहुत अच्छी बात है, जिसका भी सही उत्तर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर 14 हमें दे रखा है, a fruit seller makes a profit of 20% by selling mangoes at a certain price. If he charge rupees 1 for more each mango, he can make profit of 40%. Find the selling price of mangoes in first case. अगर हिंदी में बात करें जिन्हें ना समझ आया, और लिखा है एक निश्चित मूल्य पर आमों को बेचकर एक फल विक्रेता 20% लाभ कमाता है। यदि वह रुपए एक अधिक में एक आम बेचता है तो उसे 40% लाभ होगा। पहली स्थिति में एक आम का विक्रय मूल्य क्या होगा? सभी लोग आंसर बताएंगे क्या होगा इस क्वेश्चन का, सभी लोग आंसर बताएंगे, ठीक है। तो देखिए बेसिकली हमसे इनिशियली क्या कह रखा है, 20% उसे प्रॉफिट हो रहा है। कितना हो रहा है, 20%, यानी 20% की फ्रैक्शन वैल्यू कितनी हो गई, वन बाई फाइव, कितनी हो गई, वन बाई फाइव हो गई फ्रैक्शन वैल्यू। यानी इस कंडीशन में हमारे सीपी और एसपी का रेशियो क्या आ गया, तो सीपी और एसपी का रेशियो हमारे पास क्या आ जाएगा, सीपी हो जाएगा 5, एसपी हो जाएगा 6, ठीक है, पांच अनुपात छह हो गया। अब हमसे क्या कह रहा है कि अगर वो क्या कर दे, एक रुपए और चार्ज बढ़ा दे, एक रुपए और चार्ज बढ़ा दे, तो हर एक प्रत्येक आम पर वो कितने का प्रॉफिट बना सकता है, 40% का प्रॉफिट बना सकता है। यानी वो बेसिकली क्या बढ़ा रहा है, सीपी एसपी को बढ़ा रहा है, और एसपी को कितना बढ़ा रहा है, ठीक है, कॉस्ट प्राइस है ना, कॉस्ट प्राइस का उसने क्या किया, 40% मोर पा रहा है उसमें कॉस्ट प्राइस से, तो कॉस्ट प्राइस से वो 40% मोर पा रहा है, ठीक है, 40% मोर, तो उसका अब एसपी कितना हो जाएगा, अगर हम लोग 50 40 देखें तो 20 यानी 2 ज्यादा हो रहा है, तो अब एसपी कितना हो जाएगा, 7।
इतनी बात सभी को समझ आई। उसने क्या किया, पहले वो कॉस्ट प्राइस पे कितना 20% का प्रॉफिट पा रहा था, उस कंडीशन में उसका एसपी था 6, ठीक है। लेकिन जब वो क्या किया, 40% का क्या पाने लगा प्रॉफिट, 40% का उसे प्रॉफिट पाने के लिए क्या किया उसने कि कॉस्ट प्राइस जो था उसको मतलब सेलिंग प्राइस को एक रुपए और बढ़ा दिया, यानी अब सेलिंग प्राइस कितना हो गया, 7 हो गया। हमसे पूछा गया find the selling price of the mangoes in first case. तो अगर हम लोग इनके डिफरेंस की बात करें तो डिफरेंस कितने का है, एक यूनिट का है। और एक यूनिट कब हुआ है, जब उसने एक रुपए चार्ज बढ़ाया है। एक यूनिट कब हुआ है, जब उसने एक रुपए चार्ज बढ़ाया, यानी एक यूनिट की वैल्यू क्या हो गई, एक। हमसे पूछा गया है find the price of selling price of the mangoes in first case, तो फर्स्ट केस में कितना था, छह था, छह को एक रुपए से मल्टीप्लाई कर देंगे, यानी एक मैंगो का प्राइस कितना आ रहा है, छह रुपए आ रहा है फर्स्ट केस में, ठीक है। तो नोट कर लेंगे आंसर। अब देखिए ऐसे भी आप लोग समझ सकते हैं। अब देखिए छह रुपए का अगर मैंगो था और एक ही रुपए तो उसने बढ़ाया, तो एक रुपए बढ़ाने पे कितना होगा, सात। वही हमारे पास सेलिंग प्राइस भी दे रखा था। इससे भी आप लोग आंसर को मैच कर सकते हैं, तो नोट कर लेंगे सभी लोग। इसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, ठीक है, सभी लोग नोट कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की बात करें तो क्वेश्चन नंबर पंद्रह हमें क्या दे रखा है, लिखा है the marked price of an article is fifteen percent above the cost price. जो मार्क्ड प्राइस है किसी भी आर्टिकल का क्या है, फिफ्टीन परसेंट है अबव किसके, कॉस्ट प्राइस के। When the marked price is increased by twenty percent and selling price is increased by twenty percent, the profit becomes double. If the original marked price is rupees कितना, तीन सौ, then the original selling price. इतना बड़ा क्वेश्चन है लेकिन दो मिनट का, ये दो सेकंड का इसका आंसर होगा, क्योंकि क्वेश्चन देखने में बड़ा है लेकिन क्वेश्चन का सोल्यूशन बहुत छोटा होगा। एक बार इसे आप लोग ट्राई करने की कोशिश करिए, फिर हम इसको एक्सप्लेन करते हैं। लिखा है एक वस्तु का अंकित मूल्य लागत मूल्य से पचास परसेंट क्या है, अधिक है, जबकि अंकित मूल्य में बीस परसेंट की क्या हो रही है, वृद्धि होती है, और बिक्री मूल्य में बीस परसेंट की वृद्धि होती है। मुनाफा दोगुना हो जाता है यदि मूल, यदि अंकित मूल्य क्या हो, तीन सौ रुपए हो, तो मूल विक्रय क्या होगा। ठीक है, जल्दी से सभी लोग इसका आंसर बताएँगे। अगर देखिए हमसे क्या दे रखा है, मार्क्ड प्राइस कितना दे रखा है, मार्क्ड प्राइस की वैल्यू हमें दे रखी है, कितनी दे रखी है, तो तीन सौ रुपए दे रखी है। ये जो मार्क्ड प्राइस है इसकी वैल्यू हमें दे रखी है कि the original marked price is कितना, तीन सौ। और क्वेश्चन में कह रखा है the marked price of an article is fifty percent above the cost price, यानी फिफ्टी परसेंट अबव है, यानी कॉस्ट प्राइस की वैल्यू कितनी हो जाएगी, दो सौ। बिल्कुल सभी को समझ आया। अब देखो मार्क्ड प्राइस था वो क्या था, पचास प्रतिशत अधिक था अपने किससे, कॉस्ट प्राइस से, तो कॉस्ट प्राइस हो गया दो सौ। अब हमसे लिखा है when the marked price is increased by twenty percent and selling price is increased by twenty percent the profit become double. Profit क्या होता है, डबल हो जाता है। ठीक है, प्रॉफिट क्या होता है हमारे पास, डबल हो जाता है।
ठीक है, प्रॉफिट क्या हो रहा है इस कंडीशन में, डबल हो रहा है, यानी प्रॉफिट हमारे पास कितना टू एक्स हो रहा है। हमसे पूछा गया है find the original selling price, हमसे सेलिंग प्राइस पूछा गया है ओरिजिनल, तो ओरिजिनल सेलिंग प्राइस कितना हो जाएगा? <coughs> सभी लोग बताएंगे इसका आंसर, सभी लोग सॉल्व करिए। ठीक है, तो अगर हम लोग माने इनिशियल केस में हमारे पास प्रॉफिट कितना हो रहा था, एक्स हो रहा था, अब प्रॉफिट क्या हो रहा है, डबल हो रहा है। क्या किया है, जब हमने मार्क्ड प्राइस को कितना बढ़ाया है, बीस परसेंट बढ़ाया है और सेलिंग प्राइस को इंक्रीज किया है ट्वेंटी परसेंट, तो सेलिंग प्राइस को अगर हम लोग देखें कॉस्ट प्राइस इतना है तो सेलिंग प्राइस हमारे पास निकल के कितना आ जाएगा, तो दो सौ पचास रुपए। सेलिंग प्राइस को ट्वेंटी परसेंट ही तो इंक्रीज किया गया है। The profit becomes double, profit double हो जाता है if the original marked price is कितना, तीन सौ रुपए। अब हम लोग बात करें तो ओरिजिनल सेलिंग प्राइस कितना है, तो ओरिजिनल सेलिंग प्राइस कितना हो जाएगा, दो सौ पचास रुपए हो जाएगा, यानी टू फिफ्टी क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही उत्तर। नोट कर लीजिएगा। देखिए लिखा भी है the selling price is increase by twenty percent and the marked price is increase by twenty percent. तो देखिए सेलिंग प्राइस क्या हुआ, ट्वेंटी परसेंट इंक्रीज हुआ और मार्क्ड प्राइस भी कितना हुआ है, ट्वेंटी परसेंट इंक्रीज हुआ, तभी तीन सौ हुआ है। ठीक है, तो आंसर क्या हो जाएगा, two fifty is the right answer. तो क्वेश्चन बहुत बड़ा था लेकिन क्वेश्चन का सोल्यूशन बहुत छोटा था, थोड़ा सा आपको कॉन्सेप्ट क्लियर होता तो आप आंसर बता देते। ठीक है, नोट कर लेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए एक बहुत नए पैटर्न पे है, कई बार एसएससी में इस पैटर्न पे क्वेश्चन आता है। क्वेश्चन हमसे लिखा है a trader bought two horses. ठीक है, क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन हमारे पास सभी को विजिबल है। क्वेश्चन लिखा है एक व्यापारी ने उन्नीस सौ पचास, ठीक है, उन्नीस सौ पांच सौ यानी उन्नीस हजार पांच सौ रुपए में दो घोड़े खरीदे, एक घोड़े को बीस प्रतिशत की हानि पर और दूसरे घोड़े को पंद्रह प्रतिशत के लाभ पर बेचा। यदि प्रत्येक घोड़े का विक्रय मूल्य समान है तो उनका लागत मूल्य क्रमश क्या होगा। यानी हमसे क्या कहा गया, सेलिंग प्राइस क्या है, सेम है दोनों घोड़े का, और दोनों हॉर्सेस को कितने में खरीदा गया है, तो उन्नीस हजार पांच सौ में खरीदा गया है। एक को बीस परसेंट के लॉस पे बेचा गया है, एक को बीस के परसेंट के लॉस पे बेचा गया और दूसरे को पंद्रह परसेंट के प्रॉफिट पे बेचा गया है। तो हमसे पूछा गया है कॉस्ट प्राइस क्या होगा। ठीक है, कॉस्ट प्राइस हमसे पूछा गया है। तो अगर हम लोग बात करें, दो हॉर्सेस थे, ठीक है, दो हॉर्सेस थे, उनको कितने पे खरीदा गया, उन्नीस हजार पांच सौ में खरीदा गया। ठीक है, उन्नीस हजार पांच सौ में अगर हम लोग मान लें ए हॉर्स है और बी हॉर्स है, ठीक है, ए हॉर्स है बी हॉर्स है, ठीक है। अब हमसे कहा गया एक को क्या किया गया है, सीपी और एसपी की बात करें, सीपी और एसपी का रेशियो देखें दोनों कंडीशन में, ठीक है, एक हॉर्स को क्या किया गया, ट्वेंटी परसेंट के लॉस पे बेचा गया, यानी ट्वेंटी परसेंट के वैल्यू देखें तो फ्रैक्शन वैल्यू कितनी हो जाएगी, एक बटे पांच।
कितनी हो गई? एक बटे पांच, यानी उसको कितने पे, उसका सीपी था पांच और बेचा किस पे गया? चार पे। वहीं अगर हम लोग बात करें दूसरे घोड़े को, तो दूसरे घोड़े को कितने पंद्रह प्रतिशत के लाभ पे बेचा गया और फिफ्टीन परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू कितनी हो जाएगी? तो फिफ्टीन परसेंट की हमारे पास फ्रैक्शन वैल्यू कितनी आ जाएगी? तो बटे एक्स कर देंगे सौ, तो हमारे पास आ जाएगा पांच तिहाई हो गया पंद्रह, ठीक है, और पांच दूनी कितना हो गया दस, यानी बीस रेशियो तीस आ गया, ठीक है, बीस रेशियो तीस, यानी सेलिंग प्राइस हो गया बीस, ठीक है, और, और सेलिंग प्राइस कितना हो जाएगा तेईस। तो इस रेशियो में बेचा गया, लेकिन हमसे कहा गया है सेलिंग प्राइस क्या है, सेम है, यानी सेलिंग प्राइस क्या है, कांस्टेंट है। अब सेलिंग प्राइस को हम लोग इक्वल कैसे करेंगे? तो ये बेसिकली हमारे सेलिंग प्राइस है, तो इसको हम लोग क्या कर देंगे, तेईस से मल्टीप्लाई कर देंगे, इसको हम लोग चार से मल्टीप्लाई कर देंगे, इसको क्या कर देंगे चार से मल्टीप्लाई, वही हम लोग ऊपर भी करेंगे, इसको तेईस से मल्टीप्लाई और इस बीस को क्या कर देंगे चार से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो हमारे केस में, इस केस में रेशियो हमारे पास अब क्या आ जाएगा, तो बात करें तेईस पंचे हमारे पास कितना हो जाएगा, तो तेईस पंचे हो जाएगा एक सौ पंद्रह, ठीक है, और बीस चक्कू हो जाएगा अस्सी। अगर हम लोग बात करें तेईस चौके तो तीन चार चौके चार तिहाई कितना हो गया बारह, ठीक है, और चार दूनी आठ एक नौ, यानी बानवे हो गया। कितना हो गया बानवे हो गया। और इस कंडीशन में बात करें तो तेईस चौके भी हमारे पास कितना होता है बानवे। अब देखिए हमारा जो सेलिंग प्राइस है वो क्या हो गया, इक्वल हो गया है। सेलिंग प्राइस क्या हो गया, इक्वल। अब इसी बानवे की वैल्यू में कितनी दे रखी है, उन्नीस हजार पांच सौ दे रखी है। कितनी दे रखी है हमें, उन्नीस हजार पांच सौ। यही जो बानवे है इसकी वैल्यू में कितनी दे रखी है, उन्नीस हजार पांच सौ दे रखी है। कितना दे रखा है, उन्नीस हजार पांच सौ, ठीक है। तो टोटल पहले हम लोग एसपी की बात करें, टोटल एसपी निकाल लें तो टोटल एसपी हमारे पास कितना आएगा, सीपी बात करें तो टोटल कॉस्ट प्राइस हमारे पास कितना आ रहा है, टोटल कॉस्ट प्राइस हमें आ रहा है एक सौ पंचानवे। कितना आ रहा है एक सौ पंचानवे, और सीपी हमारे पास क्या है, कॉमन है बानवे, ठीक है, यानी हो गया एक सौ चौरासी। यानी उसने खरीदा कितने पर था, एक सौ पंचानवे रुपए का, और बेचा कितने पे, एक सौ चौरासी पे बेचा, यानी उसे क्या हो रहा है, लॉस हो रहा है। अब हमसे कहा गया खरीदे की वैल्यू कितनी है, एक सौ पंचानवे, और खरीदा कितने पे था, उन्नीस हजार पांच सौ में। तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी हो गई, सौ। एक यूनिट की वैल्यू हो गई सौ। हमसे क्या पूछा गया, दोनों घोड़े का कॉस्ट प्राइस पूछा गया है, तो एक का क्या हो जाएगा कॉस्ट प्राइस, तो ग्यारह हजार पांच सौ हो जाएगा, और दूसरे घोड़े का कॉस्ट प्राइस कितना हो जाएगा, आठ हजार हो जाएगा। ठीक है, सभी को समझ आया, आसान सा क्वेश्चन था। एक घोड़े का कॉस्ट प्राइस हो जाएगा ग्यारह हजार पांच सौ और दूसरे घोड़े का कॉस्ट प्राइस कितना हो जाएगा, आठ हजार हो जाएगा। तो जब भी इस टाइप का क्वेश्चन आएगा आप क्या करेंगे, सेलिंग प्राइस की वैल्यूज को इक्वल कर देंगे। क्या करेंगे, सेलिंग प्राइस की वैल्यूज को इक्वल कर देंगे। ठीक है, इसी के साथ चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं जो सेम पैटर्न पे है। तो क्वेश्चन नंबर सेवनटीन की बात करें तो क्वेश्चन नंबर सेवनटीन से दे रखा है, एक आदमी एक रुपए में आठ पेन खरीदता है। ठीक है, एक आदमी क्या कर रहा है, एक रुपए में कितने पेन खरीद रहा है, तो आठ पेन खरीद रहा है।
कितने पेन खरीद रहा है? आठ पेन खरीद रहा है एक रुपए में, ठीक है। तो अगर हम लोग बात करें तो सीपी ऑफ, यहाँ पे यही तो दे रखा है सीपी ऑफ एट पेन्स, ठीक है। सीपी ऑफ एट पेन्स कितना दे रखा है? वन रुपीज दे रखा है। तो अगर हम लोग बात करें CP of one pen, CP of one pen कितना हो जाएगा? तो वन बाई एट हो जाएगा, ठीक है, वन बाई एट रुपीज हो जाएगा सीपी ऑफ वन पेन। अब हमसे कहा गया है how many pens should he sell for a rupees to earn a profit of sixty percent, यानी एक आदमी आ-, आठ रुपए में, एक रुपए में आठ पेन खरीदता है, साठ प्रतिशत के लाभ पर कमाने के लिए उसे एक रुपए में कितने पेन बेचने पड़ेंगे, यानी कि वो सिक्सटी परसेंट का क्या ले, प्रॉफिट ले ले, ठीक है। तो अगर हम लोग बात करें प्रॉफिट कैसे निकालेंगे, उसे चाहिए सिक्सटी परसेंट का प्रॉफिट, ठीक है, सीपी पे। तो इनिशियल सीपी होगा हंड्रेड, यानी कितना प्रॉफिट चाहिए एक सौ साठ परसेंट का, ठीक है, कितना प्रॉफिट चाहिए एक सौ साठ परसेंट का। इनिशियल सीपी है कितना हंड्रेड, इनिशियल सीपी कितना है हंड्रेड है। अगर बात करें तो फ्रैक्शन वैल्यू कितनी आ गई, तो three by five. Fraction value हमारे पास कितनी आ जाएगी, तो तीन बटे पांच फ्रैक्शन वैल्यू हो जाएगी। कितनी हो जाएगी, तीन बटे पांच हमारे पास फ्रैक्शन वैल्यू हो जाएगी। तो एसपी हमारे पास निकल के आ जाएगा आराम से। तो एसपी का फॉर्मूला हमारे पास होता क्या है बेसिकली, अगर एसपी की बात करें तो एसपी का फॉर्मूला हमारे पास क्या होता है, तो हंड्रेड प्लस प्रॉफिट, ठीक है, हंड्रेड प्लस प्रॉफिट कल ही हम लोगों ने पढ़ा था, अपॉन में हो जाएगा हंड्रेड इंटू क्या कर देंगे सीपी, ठीक है। तो प्रॉफिट कितना हो रहा है एक सौ साठ परसेंट का चाहिए, हंड्रेड पे चाहिए, सीपी हमारे पास कितना है तो वन बाई एट, सीपी कितना है वन बाई एट, तो आठ दूनी हो गया सोलह, ठीक है, और दो पंचे हो गया दस, यानी कितने पे चाहिए पांच रुपए, कितना आ गया फाइव पेन बेचेगा तब उसे क्या होगा साठ प्रतिशत का लाभ होगा। अगर वो एक रुपए में कितने पांच पेन बेचेगा तो उसे क्या होगा साठ प्रतिशत का लाभ होगा, ठीक है। तो सभी लोग नोट कर लेंगे आंसर, सभी लोग नोट कर लेंगे। तो एसपी ऑफ वन पेन क्या हो जाएगा वन बाई फाइव हो जाएगा। ये एक पेन का एसपी है, एसपी ऑफ वन पेन है, ठीक है, वन बाई फाइव रुपीज, ठीक है। तो एक रुपए में कितने पेन बेचेगा, पांच पेन बेचेगा। नोट कर लेंगे सभी लोग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन नंबर एटीन हमें क्या दे रखा है, लिखा है a shopman bought pens at the rate of seven rupees seven pens for ten rupees. क्या लिखा है, एक दुकानदार ने दस रुपए में सात पेन खरीदे और उन्हें चालीस प्रतिशत के लाभ पर बेच दिया। एक ग्राहक को दस रुपए में कितने पेन मिलेंगे, ठीक है। सभी लोग आंसर करिए इस क्वेश्चन का। सेम क्वेश्चन है प्रीवियस जैसा हम लोगों ने लगाया। तो सीपी ऑफ सेवन पेन्स हमें क्या दे रखा है, सीपी ऑफ सेवन पेन्स क्या दे रखा है हमें, तो CP of seven pens rupees हमें दे रखा है टेन, यानी सात पेन उसमें कितने में खरीदे दस रुपए में। अब उसे चाहिए प्रॉफिट चालीस परसेंट का, और चालीस परसेंट की बात करें तो फ्रैक्शन वैल्यू कितनी हो जाएगी दो बटे पांच, ठीक है, यानी अगर हम लोग बात करें सीपी और एसपी का रेशियो अब कितना हो जाएगा, तो सीपी और एसपी का रेशियो हो जाएगा पांच अनुपात सात। कितना हो जाएगा, पांच अनुपात सात हो जाएगा। अब उसने क्या किया, ये जो पांच पेन है सीपी, जो पांच रेशियो दे रखा है, इसकी वैल्यू उसने कितनी दे रखी है, दस रुपए, यानी एक यूनिट की वैल्यू क्या हो जाएगी, दो। तो यानी अब वो कितने पे बेचेगा, चौदह रुपए, यानी सात पेन की कीमत कितनी हो गई, चौदह रुपए हो गई। सात पेन की कीमत क्या हो गई, चौदह रुपए हो गई, यानी seven pens, SP of seven pens कितना हो जाएगा, चौदह रुपए। तो एसपी ऑफ एक पेन, एसपी ऑफ वन पेन कितना हो जाएगा, तो एसपी ऑफ वन पेन कितना हो जाएगा, तो दो रुपए हो जाएगा। अब उसे कितने पेन बेचने चाहिए कि वो दस रुपए में कितने का पेन बेचे, तो दस रुपए में वो कितने पेन बेचेगा, एक पेन है दो रुपए में, तो दस रुपए में कितने पेन बेचेगा, तो पांच पेन बेचेगा, यानी C option is the right answer. ठीक है, सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। ठीक है, नोट कर लेंगे सभी लोग, आसान सा क्वेश्चन था। हमने एक पेन का एसपी निकाल लिया। अब हमसे पूछा गया है एक ग्राहक को दस रुपए में कितने पेन मिलेंगे। अगर एक पेन बेटा दो रुपए का है तो दस रुपए में कितने पेन मिलेंगे, तो पांच पेन मिलेंगे। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, फाइव, बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, नोट कर लेंगे सभी लोग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन नंबर उन्नीस हमसे क्या दे रखा है, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन दे रखा है, लिखा है the cost price and selling price, जो रेशियो दे रखा है, कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस का रेशियो हमें दे रखा है of an article is A ratio B. If लिखा है if B is twenty percent of A then the percentage of profit on cost price. ठीक है, बहुत आसान सा क्वेश्चन है। हमें सीपी और एसपी का रेशियो कितना दे रखा है, तो ए अनुपात बी दे रखा है, ए रेशियो बी दे रखा है। फिर हमसे कहा गया है B is twenty percent more two hundred percent of A, B क्या है दो सौ प्रतिशत है किसका, ए का। तो ए बाई बी की वैल्यू क्या आ जाएगी हमारे पास, अगर हम लोग बात करें ए बाई बी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, तो ए बाई बी की बेसिकली वैल्यू हमारे पास कितनी आ जाएगी, तो हंड्रेड बाई टू आ जाएगा, टू हंड्रेड। वैल्यू कितनी हो गई वन बाई टू, यानी ए बाई बी का रेशियो कितना हो जाएगा वन बाई टू। ठीक है, तो रेशियो कितना आ गया वन बाई टू आ गया, यानी सीपी से कितना ज्यादा है एक, और सीपी है कितना हंड्रेड, और कितना प्रॉफिट हो जाएगा हंड्रेड परसेंट का। ठीक है, कितने का प्रॉफिट हुआ हंड्रेड परसेंट का, यानी सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। नोट कर लेंगे सभी लोग, सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। नोट कर लीजिए सभी लोग। ठीक है, हंड्रेड परसेंट क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास क्या दे रखा है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, और आज का लास्ट क्वेश्चन हमारा क्या दे रखा है, लिखा है a man gains twenty percent by selling an article for certain price, if he sells it at double price then the profit percentage will be. हमसे क्या पूछा है, अगर वो डबल प्राइस पे बेच दे तो किसी प्राइस का क्या है, सीपी अगर हम लोग माने कितना है, किसी प्रोडक्ट का कितना है, हंड्रेड है, ठीक है, किसी प्रोडक्ट का हमें क्या दे रखा है, आइटम का सीपी हमें दे रखा है 100। अब उसका एसपी यानी उसने क्या किया, selling price, a man gains 25% by selling an article, यानी सीपी को क्या किया 100 और इसने क्या किया 20% प्रॉफिट किया, यानी एसपी कितना हो जाएगा 120। एसपी कितना हो जाएगा 120 हो जाएगा। If it, if he sells it at double price, अगर वो क्या करता है जस्ट डबल प्राइस पे सेल करता है, तो एसपी हमारे पास है 120, अगर इसको डबल कर दें यानी एसपी को क्या कर दे डबल, तो एसपी डबल करने पे कितना हो जाएगा 240 हो जाएगा। ठीक है, कितना हो जाएगा 240 हो जाएगा। Then the profit will be, तो किसी चीज को 100 रुपए वैल्यू थी उसको 240 पे बेचा गया, तो प्रॉफिट परसेंटेज कितना आ रहा है 140 का, किस पे 100 पे आ रहा है, और 100 से कर देंगे मल्टीप्लाई, यानी कितना प्रॉफिट परसेंट हुआ तो 140% क्या हुआ प्रॉफिट हुआ, 140% क्या हुआ उसका प्रॉफिट हुआ। वेरी राइट आंसर है हैकर बॉय। ठीक है, हैक तो नहीं कर रहे हैं आप क्वेश्चन को, तो बिल्कुल सही उत्तर है 140, यानी बी ऑप्शन क्या हो जाएगा बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, नोट कर लीजिएगा। ठीक है, तो देखिए बेसिकली आज मैं, आज की क्लास में हम लोगों के सारे क्वेश्चन हम लोगों ने डिस्कस किए, 20 क्वेश्चन डिस्कस किए। जो हमारी कल क्लास होगी उसमें हम लोग थोड़ा सा एक लेवल और अब बढ़ेंगे profit and loss में, और आगे से और अच्छे क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे profit and loss से रिलेटेड। तो आज की क्लास बस हमारी यहीं पे हो रही है। Thank you so much.